सरहदों पर बहुत तनाव है क्या? सरहदों पर बहुत तनाव है क्या? कुछ पता तो करो, चुनाव है क्या?
राहत इंदौरी साहब तो नहीं रहे हमारे बीच में, लेकिन उनके शब्द, उनकी सोच बिल्कुल हमारे साथ है और उनकी चेतावनी कि चुनाव से पहले तनाव आना जरूरी है। लेकिन सरहद पर तनाव, सियाचिन में जवान, पाकिस्तान का हमला, ये जुमले अब पुराने हो चुके हैं। जब से चाइना ने हमारे बॉर्डर पर, हमारी जमीन पर कब्जा करके बैठी हुई है, तब से बॉर्डर की बातें कुछ कम सी हो गई हैं। लेकिन चुनाव तो आ रहा है, तो तनाव तो चाहिए, डर का माहौल बनाना तो जरूरी है। इसीलिए एंटर तनाव number one, population control bill, जिसके बारे में हमने पूरा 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 एपिसोड बना के रखा है, आपको बहुत पसंद भी आया। दूसरा तनाव नंबर टू पॉइंट है UCC यानी uniform civil code. Article 370 Ram मंदिर के बाद UCC को माना जा रहा है बीजेपी का तीसरा बड़ा मास्टर स्ट्रोक। और आजकल Uniform Civil Code के बारे में बहुत सारी चर्चा हो रही है। पिछले ही दिनों दिल्ली हाई कोर्ट ने एक तलाक के मामले में सुनवाई करते दौरान Uniform Civil Code के समर्थन में कहा कि शादी और तलाक के मामलों में अलग-अलग पर्सनल लॉज के कारण बहुत से युवाओं को प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ रहा है और उन्हें इन प्रॉब्लम्स के साथ ऐसे ही छोड़ा नहीं जा सकता है। Deshbhakt के आज के एपिसोड में इसीलिए Uniform Civil Code क्या है समझाएंगे और Uniform Civil Code को हम समर्थन क्यों देते हैं यह भी बताएंगे। लेकिन इस पर जो पॉलिटिक्स खेली जा रही है उस पर भी बात करना जरूरी है और हमारे देश का इससे कितना भला होगा और directive principle of state policy में Uniform Civil Code के अलावा और भी जो चीजें हैं उसका क्या। लेकिन ये सब हो उससे पहले हम लागू कर रहे हैं यहां DCC यानी Deshbhakt सिविल कोड। जो लोग सब्सक्राइब नहीं करेंगे वो वीडियो आगे नहीं देख सकते। दबाओ सब्सक्राइब बटन।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।
Uniform Civil Code की मांग बहुत सारे लोग करते हैं, लेकिन बहुत कम ही लोग समझते हैं कि यह मामला कितना पेचीदा है। हमने भी समझने की कोशिश की, व्हाट्सएप फॉरवर्ड से हम आगे गए, हमने रिसोर्स मटेरियल पढ़ा, एक्सपर्ट्स की बातें सुनी और फिर अपनी इस पे कोई ठोस राय बनाई। तो बीजेपी के तीन बड़े मुद्दे हैं, मंदिर डन, आर्टिकल 370 डन, तो जाहिर सी बात है कि Uniform Civil Code नेक्स्ट है, डन ही मानो। लेकिन फिर देर किस बात की? प्रॉब्लम यह है कि Uniform Civil Code का मामला धार्मिक और फाइनेंशियल कॉम्प्लिकेशंस की वजह से हमेशा सेंसिटिव रहा है, इसीलिए हर सरकार इस मामले पर फूक फूक के चलती है। भारत में बाय the way UCC है, ऑलरेडी मौजूद है, Uniform Criminal Code. माने आप किसी भी धर्म के हो, अगर आप चोरी चकारी करोगे, खून खराबा करोगे, दंगा फसाद करोगे, तो लॉ समान रूप पर ही आप पर लगेगा, एटलीस्ट इन थियोरी। लेकिन जहाँ बात आती है पर्सनल लॉस की, वहाँ थोड़ा 50 शेड्स ऑफ ग्रे का मामला हो जाता है। जब मामला पर्सनल होता है, रिलीजियस होता है, तो रिलीजियस प्रैक्टिसेस, किताबें क्या कहती हैं, परंपरा क्या कहती है, उसे भी ध्यान में रखा गया है। हिंदुओं में पर्सनल लॉ का इस्तेमाल होता है इनहेरिटेंस में, बिजनेस के सक्सेशन में, शादी, अडॉप्शन, को पेरेंटिंग, एक लड़का अपने पिता का कर्ज उतारे या नहीं, प्रॉपर्टी का बंटवारा कैसे हो, डिवोर्स के बाद मेंटेनेंस, चैरिटेबल डोनेशंस, और शायद सबसे बड़ा master stroke Hindu undivided family, जो एक्सपर्ट्स कहते हैं एक टैक्स टूलकिट बन गया है जिससे देश के खजाने को हजारों करोड़ों का नुकसान होता है। यह सब आता है इस मामले में। इस्लाम में यही पर्सनल लॉस का इस्तेमाल किया जाता है इनहेरिटेंस में, विल्स, सक्सेशन, शादी, वक्फ, दहेज, डिवोर्स वगैरह वगैरह। जब Uniform Civil Code लागू हो जाएगा तब अंबेडकर जी का एक सपना तो जरूर पूरा होगा, विमेन, रिलीजियस माइनॉरिटीज और पिछड़े वर्गों को प्रोटेक्शन मिलेगा, लीगल प्रोसेस और आसान हो जाएगा। जहाँ आज हिंदू कोड बिल, शरीयत लॉ को समझने की जरूरत पड़ती है, वहीं कल शादी, सक्सेशन, एडॉप्शन में एक, एक लीगल समानता आ जाएगी, आसानी हो जाएगी। एक ही सिविल लॉ होगा, पूरे देश में लागू होगा। तो इसमें कोई दो राहें नहीं है कि हमें यह Uniform Civil Code चाहिए, इसमें पूरा सेंस बनता है, यह बात में कोई डिबेट नहीं है। सरल भाषा में कहें तो Uniform Civil Code का मतलब होता है एक देश एक विधान। जैसे कि श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने कहा था कि एक देश में दो विधान, दो प्रधान, दो निशान नहीं हो सकते हैं। हमारे संविधान में directive principle of state policy भी है, उसमें आर्टिकल 44 कहता है कि सरकार को कोशिश करनी चाहिए कि देश भर में देश के नागरिकों को एक समान कानून मिले। इस कानून की मांग सबसे ज्यादा इस समय कर रहे हैं राइट विंग वाले लोग, अ, bhakt banerjee टाइप ऑफ लोग। यार एडिटर हटाओ यार, डरा क्यों रहे हो, हैं, हटाओ। अब bhakt banerjee टाइप लोग ये सोच रहे हैं कि इससे देश में एकता की भावना का संचार होगा। अब इनको कौन समझाए कि भैया बांटने और धर्म की राजनीति छोड़ दो, वो तो एकता का संचार ऐसे में ही ऑटोमेटिक हो जाएगा। अब सुनिए मजे की बात, देश के संविधान में आर्टिकल 25 भी है जो सभी नागरिकों को धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार देती है, माने freedom to practice his और हर ओन रिलीजन। जब हमारा संविधान लिखा जा रहा था तब इस बात पर बहुत बहस हुई कि Uniform Civil Code को फंडामेंटल राइट्स के चैप्टर में डाला जाए या नहीं, माने पूरे देश में एक ही पर्सनल लॉ का हक लोगों को दिया जाए या नहीं, इस पर वोटिंग हुई। फिर फंडामेंटल राइट्स सब कमिटी, जिसके हेड थे by the way Sardar Vallabh Bhai Patel, उसमें 5-4 के मेजॉरिटी से यह डिसाइड हुआ कि Uniform Civil Code fundamental rights से बाहर रखा जाएगा। तो इसका मतलब यह हुआ कि संविधान के मुताबिक Uniform Civil Code right to freedom of religion के नीचे, बस थोड़ा सा नीचे पायदान में आता है, फंडामेंटल राइट्स में नहीं आता है।
और जब हमारा संविधान लिखा जा रहा था तब यह बात भी साफ थी कि पूरे भारत में एक ही सिविल रूल लगाना इतना आसान नहीं होगा। इसीलिए पर्सनल लॉज बनाने का जो हक है वो सिर्फ पार्लियामेंट को नहीं दिया गया है, इसे कंकरेंट लिस्ट में रखा गया है। माने सिंपल भाषा में इसमें अलग-अलग राज्य, अलग-अलग स्टेट्स भी अपनी लॉज बना सकते हैं, हक सिर्फ पार्लियामेंट के पास नहीं है। इस Uniform Civil Code में नेहरू की गलती भी है। वेरी इंटरेस्टिंग। उन्होंने अपने टाइम पे एस्टैब्लिशमेंट से लोहा लिया, including president Rajendra Prasad, former Congress president Purushottam Das Tandon के साथ भी झड़प हुई। चार हिंदू कोड बिल्स को पारित करवाया गया 1950s में। इससे हिंदू पर्सनल लॉ का मॉडर्नाइजेशन हुआ, आधुनिकीकरण हुआ। लेकिन दूसरे रिलीजन के पर्सनल लॉज को मॉडर्नाइज करने में नेहरू चूक गए। अब आप बोल सकते हो जानबूझ के या चूक गए, लेकिन यहाँ नेहरू की गलती है। वही दूसरी पार्टीज भी माइनॉरिटीज को अपना वोट बैंक तो समझती रही, लेकिन उनके पर्सनल लॉज को मॉडर्नाइज करने के लिए उन्होंने ढेले भर का भी काम नहीं किया। नतीजा आज है। इसीलिए बहुत सारे लोग बीजेपी का समर्थन करते हैं जब बीजेपी Uniform Civil Code की मांग करती है, क्योंकि दूसरे पार्टीज ने इसमें कोई काम नहीं किया है। लेकिन फिर भी हाल ही में लॉ कमीशन ने साफ-साफ बात सामने रखी कि Uniform Civil Code प्रैक्टिकल नहीं है हमारे देश के लिए और आज के डेट में इसकी जरूरत नहीं है, क्योंकि हमारा देश इतना वास्ट है, इतना डाइवर्स है कि सब लोगों को एक ही लॉ में ठूसना सही नहीं होगा। अब अगर डाइवर्सिटी की बात हो रही है तो मैं एक टिप भी आपको दे देता हूँ। एक ऑडियो बुक आपको मैं सजेस्ट करना चाहूँगा, india अनकवर्ड। इसे आप कुकू एफएम से डाउनलोड कर सकते हैं और नेहरू से लेकर नॉर्थ ईस्ट से लेकर नक्सलबाड़ी तक हमारी कॉम्प्लिकेटेड जो देश है उसको आप बेहतर समझ सकते हैं, क्योंकि हम लोग बहुत बार क्या करते हैं, सब कुछ ब्लैक एंड व्हाइट पर डालने की कोशिश करते हैं, लेकिन हमारा देश ब्लैक एंड व्हाइट है नहीं। नीचे दिए गए लिंक से आप कुकू एफएम डाउनलोड कर सकते हैं, कोड deshbhakt 20 या DB20 इस्तेमाल कर सकते हैं, and in less than a rupee a day आप बढ़िया ऑडियो कंटेंट भी कंज्यूम कर सकते हैं डिफरेंट टॉपिक्स पर, वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक्स पर। अब कुकू एफएम क्या है यही नहीं मालूम है आपको, ऑडियो बुक्स क्या है आप कभी कंज्यूम ही नहीं करते हो तो दो सेकंड रुको, वो आपको समझाता हूँ मैं उसके बारे में भी। लेकिन first back to the episode. तो अगर लॉ कमीशन ने UCC को खारिज कर दिया है और कहा इसकी जरूरत नहीं है, तो आज इस पे डिबेट क्यों हो रहा है, पॉलिटिक्स क्यों हो रहा है? यही तो मजे की बात है। सुनिए, सवाल यह नहीं है कि Uniform Civil Code की जरूरत है या नहीं है, है थियोरेटिकली। सवाल यह है कि आज के डेट में हम उसके लिए तैयार हैं कि नहीं। 7 जुलाई को दिल्ली हाई कोर्ट में जिस केस की सुनवाई के दौरान जस्टिस प्रतिभा एम सिंह ने कहा कि आधुनिक भारतीय समाज धीरे-धीरे एक जैसा हो रहा है, धर्म, जाति और समाज की पारंपरिक बेड़ियाँ आहिस्ता आहिस्ता गायब हो रही हैं, इसीलिए Uniform Civil Code केवल उम्मीद बनकर नहीं रहनी चाहिए।
सुना आपने? आधुनिक भारतीय समाज धीरे-धीरे एक जैसा हो रहा है। मिलॉर्ड, मैं माफी मांगूँगा, लेकिन आपसे दरख्वास्त करूँगा कि आप कोर्ट से बाहर जरा कदम रखिए। टीवी से लेकर ट्विटर तक, पार्लियामेंट से लेकर पंचायत तक, हैं, गाँव से लेकर शहर तक, पोलराइजेशन का जहर आज जितना घुल रहा है, पिछले 70 साल में ऐसा नहीं घुला है। उसके ऊपर ऑनर किलिंग, खाप panchayat verdicts, caste based assaults जैसे मुद्दे रोज खबर में रहते हैं। कुछ लोगों का लेकिन तब भी मानना है कि Uniform Civil Code लाने से सब कुछ बदल जाएगा, अब समाज ही बदल जाएगा। तो ऐसा है क्या? विडो रीमैरिज एक्ट को ले लो, 1856 में लागू हुआ था। आज भी मैं ऐसे आपको सैकड़ों उदाहरण दे सकता हूँ जहाँ फेरे लेने के बाद अगर पति गुजर जाए तो लड़की दोबारा शादी तक नहीं कर पाती है। कौन से बेड़ियों टूटने की बात, कौन सी समानता की बात हो रही है, मुझे तो नहीं समझ में आता है। ये लॉ लाने की जरूरत है, इस बात पर हम अटल हैं। सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा, कितनी बार इस बात की जरूरत पर फोकस किया है। 1985 की बात कर लीजिए, फेमस शाह बानो वाले केस की बात कर लीजिए, वहाँ सुप्रीम कोर्ट ने कहा था आर्टिकल 44 के अंतर्गत जो Uniform Civil Code लाने की बात की गई है वो महज कोरी आशा बनकर नहीं रहनी चाहिए। We agree with it. लेकिन चिंता का विषय यह है कि Uniform Civil Code पर पॉलिटिक्स जो खेली जा रही है, सुनिए,
तो भारत के मुसलमानों को उतने ही अधिकार दिए जाने चाहिए जितने पाकिस्तान के हिंदुओं को अधिकार है, ऐसा मैं मानता हूँ।
वीएचपी के नेशनल स्पोक्सपर्सन विनोद बंसल के अनुसार तो सेक्युलरिज्म का खात्मा, अच्छा, अच्छा वो सेक्युलर सेक्युलर बोलते हैं, वो सेक्युलरिज्म की स्पेलिंग ही भूल गए। हाँ, तो वो सेक्युलरिज्म का खात्मा करने के लिए Uniform Civil Code चाहिए। हम्म, उन लोगों को सबक जो सिखाना है। देखिए, हमारे देश में फॉल्ट लाइंस हैं, हर देश में फॉल्ट लाइंस होती हैं, लेकिन हमारे पॉलिटिशियंस इन फॉल्ट लाइंस को, इन छोटी-छोटी फॉल्ट लाइंस को ऐसे चीर के बड़ा कर देते हैं जिससे देश ही खतरे में आ जाता है। Uniform Civil Code अगर सही मायने में आप लाते हो, पेश करते हो, तो सबसे ज्यादा भला होगा महिलाओं का। सारे पर्सनल लॉज टटोल के देख लो, औरतों का दर्जा कम या ना के बराबर होता है। सक्सेशन देख लो, इनहेरिटेंस देख लो, शादी देख लो। मुस्लिम पर्सनल लॉ के तहत आदमी 4 शादियाँ कर सकता है, लेकिन महिलाएँ नहीं कर सकती हैं। क्यों भाई? हैं? अगर ऐसा ही है तो दोनों साइड को परमिशन होनी चाहिए ना। तमाम सुधारों और मॉडर्नाइजेशन के बाद भी हिंदू कानून में महिला को शादी के बाद पति के परिवार का हिस्सा माना गया है। कोई हिंदू विधवा अगर बिना उत्तराधिकारी गुजर जाती है तो उसकी संपत्ति उसके पति के फैमिली को मिल जाती है। Uniform Civil Code कानून से ये सब तलाक, शादी, उत्तराधिकार जैसे पेचीदे मामले और आसान हो जाएँगे, सुलझ जाएँगे, क्योंकि अलग-अलग कानून होने से मामला ऑब्वियसली लीगली कॉम्प्लिकेट हो जाता है। जैसा हाल ही में दिल्ली हाई कोर्ट में जिस मामले के दौरान UCC का समर्थन हुआ, वो मीणा जाति से जुड़ा है। देखो भाई, हुआ यूँ कि शादी हुई, फिर वही हुआ जो होता है शादी के बाद। अब एडिटर उसके बाद जो होता है, हाँ टकरार, लड़ाई झगड़ा। हस्बैंड ने डिवोर्स मांग लिया, पत्नी ने डिवोर्स पिटिशन कैंसिल करवा दिया यह कह के कि वो तो मीणा ट्राइब से है और हिंदू मैरिज एक्ट 1955 के रूल्स के अंडर वो आती ही नहीं है, तो डिवोर्स हो ही नहीं सकता ऐसे। बात घूमते घूमते दिल्ली हाईकोर्ट तक पहुँची, जहाँ पत्नी की दलील को खारिज कर दिया गया। अब खारिज क्यों किया, किस ग्राउंड पे किया, वो इंडियन कानून का आर्टिकल नीचे दिया हुआ है, पढ़ लीजिएगा, बड़ा इंटरेस्टिंग है। लेकिन मुद्दे की बात यह है कि कई ऐसे डिस्क्रिपेंसीज के चलते Uniform Civil Code की जरूरत है। और इस वक्त देश में गोवा एकमात्र ऐसा राज्य है जहाँ Uniform Civil Code जैसा कोई कानून लागू हुआ है। यह पोर्चुगीज सिविल कोड 1867 पर आधारित है, लेकिन गोवा का कानून जेंडर इक्वालिटी नहीं रखता है। यही कानून कुछ हालात में हिंदू पुरुषों को दो-दो शादियाँ करने की अनुमति देता है। जैसे कि अगर महिला माने पत्नी अगर 25 साल की उम्र तक बच्चा और 30 साल की उम्र तक बेटा नहीं दे पाती है तो पुरुष दूसरी शादी कर सकता है। वाह, ये इसी मुल्क में एक राज्य का कानून है, बेटा पैदा करने के लिए दूसरी शादी अलाउड है लीगली, और इसको Uniform Civil Code का नाम भी मिला हुआ है गोवा में। वाह। अब देखिए, मास्टर स्ट्रोक हमेशा देश में झटके से ही लाया जाता है, लोगों को भी यही पसंद है। आर्टिकल 370 देख लो। अब कौन यह आपको बताएगा कि राजनीति में काम हल्के से धीरे धीरे से भी हो सकता है। आर्टिकल 370 वैसे में भी धीरे धीरे डस्टबिन में जा ही रहा था। सेंट्रल लॉज जम्मू एंड कश्मीर में धीरे धीरे वैसे में ही अप्लाई हो रहे थे। वैसे ही अगर आपको सच में peacefully and progressively uniform civil code लागू करना है तो आपको धीरे से काम लेना होगा। सारे समुदायों को, सारे पार्टीज को, जुडिशरी को साथ में मिलके काम करना होगा, आगे बढ़ना होगा। याद रखो, ये सिर्फ माइनॉरिटीज के पर्सनल लॉज की बात नहीं हो रही है, यहाँ हिंदू पर्सनल लॉ भी बदलेगा। एक्सपर्ट्स कहते हैं कि Uniform Civil Code लाने से हिंदू अनडिवाइडेड प्रैक्टिस जो है उसको भी हटाना पड़ेगा, जो आज के डेट में एक टैक्स डॉजिंग टूल बन गया है, जिससे हजारों करोड़ों का नुकसान होता है गवर्नमेंट ट्रेजरी को। दुनिया के और भी देश हैं जहाँ अलग-अलग तरीके के पर्सनल लॉज हैं। यूएस का एग्जांपल ले लो, यूके का एग्जांपल ले लो, यहाँ यूनिफॉर्म फैमिली लॉज नहीं है। साउथ अफ्रीका, केन्या, ग्रीस जैसे क्रिश्चियन बहुमूल्य राज्य ले लीजिए, या इंडोनेशिया, पाकिस्तान या बांग्लादेश जैसे मुस्लिम मेजॉरिटी देश ले लीजिए। दुनिया में और भी ऐसे बहुत सारे देश हैं जहाँ पर्सनल फैमिली लॉज हैं जो कि अलग हैं फ्रॉम Criminal लॉज। तो सवाल यह उठता है कि देश की स्वास्थ्य अवस्था, आर्थिक अवस्था, गणतांत्रिक अवस्था जब ठप पड़ी हुई है, तब इस सारे अवस्था के बीच में क्या यह मुद्दा सबसे जरूरी है लाने का, बात करने का, पेश करने का?
टेलीग्राफ का एडिटोरियल मामले को सही आंकता है कि एक ऐसी सरकार जो बांटने की राजनीति करती है, उसके द्वारा समाज में एक रूपता, होमोजेनिटी की बात करना संभव है या नहीं। ये एकता के नाम पर जातियों और धर्मों के बीच में और दरार पैदा करने की भूख के अलावा कुछ नहीं है। आकार पटेल बिजनेस स्टैंडर्ड में लिखते हैं, Uniform Civil Code का प्राइमरी टारगेट पॉलीगमी को रोकना है। जनसंख्या विस्फोट रोकने के नाम पर इसे टारगेट बनाया जा रहा है। जैसे कि आसाम के चीफ मिनिस्टर ने ऑलरेडी ऑफिशियली कहा है कि मुख्य पॉपुलेशन मुस्लिम बढ़ा रहे हैं। राज्यसभा के सांसद मनोज कुमार झा ने भी कुछ ही दिन पहले ट्वीट करके बढ़िया बात कही। इस मौसम में सांसद के आगामी सत्र के मद्देनजर जब UCC या Uniform Civil Code और पॉपुलेशन कंट्रोल की चर्चा से mainstream media में भी चर्चा का बाजार गर्म है, तब संविधान में यह भी लिखा गया है कि काम का अधिकार, स्वास्थ्य का अधिकार सरकार की चिंता में यह शुमार क्यों नहीं है? तो अगर यह मान लेते हैं कि सरकार पॉलिटिक्स नहीं खेल रही है, सच्चे मन से और श्रद्धा से directive principle of state policy को लागू करना चाहती है, जो हमारे देश के फाउंडिंग फादर्स हैं उनका सपना पूरा करना चाहती है, तो कुछ ऐसे भी directive principle of state policies हैं जिन्हें तुरंत आज के डेट में जरूरी लाना है। आर्टिकल 39 देख लीजिए, right to adequate means of livelihood. कहां है वो राइट? यहां तो ताबड़तोड़ नौकरियां जा रही हैं, गरीबी बढ़ रही है। Avoid concentration of wealth in few hands लिखा हुआ है डीपीएसपी में। यहां दो चार पूंजीपति हैं जिनके अच्छे दिन चले ही जा रहे हैं, चले ही जा रहे हैं, और बाकी जनता के हाथ में बाबा जी का ठुल्लू मिल रहा है। Article 47, to raise the level of nutrition and the standard of living of people and to improve public health. यहां हम हंगर इंडेक्स में पाकिस्तान से कंपटीशन कर रहे हैं। यह भी लिखा गया है, state shall take steps to improve public health. Corona हो गया, फर्स्ट वेव, सेकंड वेव, हालत वही है, हेल्थ केयर पर एक्सपेंडिचर उतना ही है, फैसिलिटी ठन ठन गोपाल है। Article 48, to protect and improve the environment and to safeguard the forest and wildlife of the country. अब दुनिया में सबसे ज्यादा पोल्यूटेड सिटीज हमारे देश में। Article 50, state shall take steps to separate judiciary from executive in the public service of the state. इस पे हम क्या कहें, जुडिशरी स्टेट से कितना अलग है, कितना मिला हुआ है, ये तो आप देख ही रहे हैं। तो ये रहे Uniform Civil Code और उसको अप्लाई करने के कुछ बातें। अगर अभी भी इतने लंबे एपिसोड के बाद आपको कुछ समझ में नहीं आया तो दो पंक्तियां सुन लीजिए।
गोलमाल है भाई, सब गोलमाल है।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।
कैसा लगा हमारा ये एपिसोड? काफी इन डेप्थ था, मुझे मालूम है, लेकिन कॉम्प्लिकेटेड एपिसोड है, कॉम्प्लिकेटेड इशू है। इसको जरूर लाइक करिए, इसको जरूर शेयर करिए और ऐसी ही इन डेप्थ इश्यूज पर आप ऑडियो बुक्स भी सुन सकते हैं कुकू एफएम पर, जो कि है एक बेहतरीन made in India audio podcast platform, जहां दिन के एक रुपए से कम में भी आप best sellers, biographies, self improvement books आप सुन सकते हैं, अपने आप को एजुकेट कर सकते हैं, अपने आप को और बेहतर बना सकते हैं। किताब पढ़ने से ज्यादा सुनने में कन्वीनियंट होता है और साइंटिफिकली प्रूवन है कि इसमें रिटेंशन रेट भी ज्यादा होता है। काम करते करते, वॉक करते करते अब आप बुक्स कंज्यूम कर सकते हैं। कुकू एफएम को अगर आप नीचे दिए गए लिंक से डाउनलोड करते हैं तो आपको मिलेगा 20% एनुअल डिस्काउंट और आपका एनुअल सब्सक्रिप्शन कॉस्ट तब बन जाता है 319 rupees only. That's less than a rupee a day यार। तो लिंक नीचे है, डाउनलोड करो and use coupon code DB20, माने Deshbhakt 20, DB20 इस्तेमाल करो और एंजॉय करो हाई क्वालिटी कंटेंट। इतना भी अच्छा एंजॉय मत करना कि देशभक्त को भूल जाओ। See you soon.